फिर सियासत शुरू हो गई है। राजधानी लखनऊ में भारतीय जनता पार्टी ने अपने पार्टी कार्यालय में बैठक की। इस बैठक में निर्णय लिया गया कि आतंकवादियों द्वारा हिंदू नेता कमलेश तिवारी की हत्या की गई थी और फिर सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर मुकदमा स्थानांतरित होकर प्रयागराज कर दिया गया, जो बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण रहा। इस दौरान भारतीय Jan Jan Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रकाश मिश्र ने बताया कि ये बहुत बड़ी भारत की विडंबना है कि आतंकवादी को जान का खतरा होता है, जो खुद सैकड़ों पुलिस की सुरक्षा के साथ आता है, उसका मुकदमा स्थानांतरित कर दिया जाता है, लेकिन जो गवाह और जो पुरकार लखनऊ से प्रयागराज अकेले गवाही देने मुकदमा लड़ने जाता है, उसकी जान को खतरा नहीं है। उनके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नहीं सोचा। आगामी 25 नवंबर को भारतीय Jan Jan Party के हजारों कार्यकर्ताओं के साथ कमलेश तिवारी न्याय यात्रा निकालकर पार्टी कार्यालय से मुख्यमंत्री आवास तक जाएंगे। साथ ही सरकार से मांग करेंगे कि उन सभी आरोपियों को फांसी दी जाए।
कमलेश तिवारी जी की 2 साल पहले हत्या हो जाती है हिंदूवादी सरकार में, और आज तक उनका परिवार न्याय की गुहार लगा रहा है प्रदेश सरकार से, जिसमें भारतीय जनता पार्टी द्वारा झूठे वादे किए गए कि उनके लड़के को सरकारी नौकरी मिलेगी, उनको शस्त्र लाइसेंस मिलेगा और लखनऊ में उनके परिवार को आवास मिलेगा और उनको मुआवजा दिया जाए, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के कानून मंत्री माननीय ब्रजेश पाठक जी ने यह वादा किया था, कोर्ट जो भी मुकदमा चलेगा फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलेगा और आरोपियों को सख्त से सख्त सजा मिलेगी। और आज हमारी हिंदूवादी सरकार भारतीय जनता पार्टी इतनी कमजोर हो गई है कि अपराधियों के द्वारा सुप्रीम कोर्ट से मुकदमा ट्रांसफर करा लिया जाता है। वो अपराधी जिन्होंने कमलेश तिवारी का गला रेत के हत्या।